लोकसभा चुनाव के बीच उत्तर प्रदेश में एक बड़ा हादसा हो गया। बता दें कि उत्तर प्रदेश में भीषण गर्मी की वजह से जो है मिर्जापुर में तेरह लोगों की मौत का मामला जो है सामने आया है। जिन लोगों की मौत हुई है उसमें सात होमगार्ड, पांच सिविलियन और एक अज्ञात शख्स मौजूद है और तेईस होमगार्डों का अभी भी इलाज जारी है। मिर्जापुर में गर्मी जानलेवा बनी हुई है। यहाँ हीट स्ट्रोक से चुनाव ड्यूटी पर गए छह होमगार्ड जवानों सहित तेरह लोगों की मौत हुई है, जिसमें मरने वालों में एक लिपिक और एक सफाई कर्मी व अन्य शामिल हैं। वहीं इसकी सूचना मिलने पर जिला निर्वाचन अधिकारी सहित कई अधिकारी ट्रामा सेंटर पहुंचे। चुनावी ड्यूटी से आए कुल तेईस जवानों को मंडलीय चिकित्सालय के ट्रामा सेंटर में भर्ती कराया गया था, जिसमें बीस होमगार्ड, एक फायर और एक पीएससी और एक पुलिस का जवान शामिल है। सभी की चुनावी ड्यूटी के दौरान जो है हालत बिगड़ने पर ट्रामा सेंटर में भर्ती कराया गया था। वहीं मृतकों के परिजनों को सूचित कर प्रशासन कार्रवाई में जुटा हुआ है। मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल राज बहादुर कमल ने कहा कि मिर्जापुर में तेरह चुनाव कर्मियों की बुखार और हाई बीपी की वजह से जो है मौत हुई है और हालांकि सटीक कारण का भी पता नहीं चल पाया है। अनुमान यही लगाया जा रहा है कि गर्मी के कारण जो है ये तमाम तरह की चीजें हुई। वहीं मेडिकल कॉलेज के प्रधानाचार्य डॉक्टर आर बी कमल ने इन मामलों पर कहा कि हमारे पास टोटल तेईस जवान आए, जिसमें से एक पीएससी है, एक फायर सर्विस का है और एक पुलिस का है। बाकी बीस होमगार्ड जवान थे। छह होमगार्ड जवानों की जो है मौत हुई है। दो जवान अभी गंभीर अवस्था में हैं। जवानों की मौत को लेकर उन्होंने कहा कि जब हमारे पास आए तो उन्हें तेज बुखार था, शुगर लेवल और बीपी लेवल जो है वो बढ़ा हुआ था और इनकी मौत की वजह ब्रेन स्ट्रोक भी हो सकता है। बता दें कि वहीं यूपी के सोनभद्र जिले में कथित तौर पर लू लगने से दो मतदान कर्मियों की मौत हो गई। सोनभद्र के डीएम चंद्र विजय सिंह ने बताया कि आज रॉबर्टगंज के डिस्पैच सेंटर में एक मतदान दल को रवाना होना था और एक पुलिसकर्मी समेत तीन मतदान अधिकारी गर्मी के कारण बीमार पड़ गए। दो मतदान अधिकारियों की मौत हो गई और सीएमओ ने बताया कि यहां लाए गए मतदान अधिकारियों में लू जैसे लक्षण देखे गए थे। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश के रायबरेली चुनाव में ड्यूटी के दौरान जो है एक पुलिस इंस्पेक्टर की मौत हुई है और इस मामले को लेकर जिला अस्पताल चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर दाऊद हुसैन ने बताया कि पुलिस इंस्पेक्टर हरिशंकर को आज सांस लेने में दिक्कत हुई, अस्पताल में इलाज के दौरान उनकी जान चली गई। फिलहाल चुनाव में जिस तरीके से ड्यूटी पर तैनात जो जवान है उसमें लगातार उनकी मौत की खबरें सामने आ रही है और आज आखिरी चरण का मतदान जो है वो गति पर है। लेकिन इस दौरान मिर्जापुर से जिस ढंग से ये खबर सामने आई है, कहीं ना कहीं अपने आप में दिल दहला देने वाली है। इन सब के बीच बता दें कि मिर्जापुर में जो है अनुप्रिया पटेल चर्चाओं का विषय बनी हुई है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।